दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा जो है एनिमल अटेंडेंट पशु परिचर की जो Vacancy निकाली गई है, उसके लिए कैसे आपको form को apply करना है Step by Step मैं आपको जो एक लाइव form Fill करके बताऊंगा, ताकि आपको form Fill करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। पांच हजार नौ सौ चौंतीस पदों पे दसवीं पास अगर आप हैं तो आप इस Vacancy के लिए form को apply कर सकते हैं। परमानेंट Job होने वाला है, लेवल वन की सैलरी आपकी होने वाली है, यानी अगर हम बात करें ग्रोस सैलरी की तो पच्चीस हजार से ज्यादा ही सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। इसके अलावा पेंशन, हर तरह की जो सुविधाएं होती है आपको यहाँ पे जो है मिलने वाली गवर्नमेंट के द्वारा जो दी जाती है। चलिए जानते हैं कैसे आपको form को apply करना है। मैंने जो है डिटेल में इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, इसके एडवर्टाइजमेंट को लेकर, सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर, Syllabus को लेकर सब चीज मैंने वीडियो बनाया हुआ है। वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या चैनल पर भी जाके आप देख सकते हैं। अब क्या करना है, देखिए आपको form भरने के लिए इस वेबसाइट पे आ जाना है। इसका मैंने आपको डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। ये राजस्थान का सिंगल साइन ऑन की वेबसाइट है। अब यहाँ पे आपको देखेंगे एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, एक लॉगिन का ऑप्शन है। अगर आप इससे पहले राजस्थान का कोई भी form Fill किए हैं तो आप यहाँ पे जो है उस एस एस ओ I D से और पासवर्ड से कैप्चा कोड भर के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार form भरे राजस्थान, अ, अ, सिंगल साइन ऑन की वेबसाइट के थ्रू तो आप यहाँ रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक गूगल का ऑप्शन मिलेगा। आप गूगल पे क्लिक करेंगे ना तो गूगल जो है आपके जीमेल का ऑथेंटिकेशन मांगेगा, तो आप जीमेल लॉगिन करेंगे और जीमेल का पासवर्ड डालेंगे और वहां पे तुरंत जो है आ जाएगा सिंगल साइन ऑन का साइन अप करने के लिए आपका जो है तुरंत वहां पे S S O I D create हो जाएगा और वहां पे तुरंत आपको मोबाइल नंबर और उसके बाद से बोलेगा कि पासवर्ड बना लीजिए। पासवर्ड बना के तुरंत आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड जो है क्रिएट कर लीजिएगा, एस एस ओ आईडी बना लीजिएगा। बहुत ही सिंपल है, मैं आपको बता तो रहा हूं। आप सिंपल रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिए, यहाँ जीमेल गूगल जो है गूगल पे क्लिक करिए, जीमेल का परमिशन दीजिए, आपका जो है आईडी बन जाएगा, बस डेट्स ऑल। अब जब आईडी बन जाएगा तो आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। तो हमारे पास एक ऑलरेडी एसएसओ आईडी है, हम यहाँ पे जो है लिख के कैप्चा कोड भर के लॉगिन करते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे डैशबोर्ड जो है ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपका प्रोफाइल जो है ऑटोमेटिक खुल जाता है। अब इस प्रोफाइल में आपको कुछ भी अ, लिखना है, आप यहाँ प्रोफाइल में लिख लीजिएगा, email ID, mobile number, gender, pin code, address वगैरह ये सब आप लिख सकते हैं, या आधार आईडी है तो आधार आईडी लिख सकते हैं, इसको जन आधार आईडी है तो भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं और इससे आप अपडेट कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, अपडेट करने के बाद से आपको जो है डैशबोर्ड पे आ जाना है। डैशबोर्ड पे आते ही यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सारे आपको जो है एप्लीकेशंस के आइकन दिखाई देंगे। अब इसी आइकन्स में आपको खोजना है रिक्रूटमेंट पोर्टल। अगर आपको नहीं मिल रहा है यहाँ पे तो आप यहाँ क्विक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आ, आप इसमें क्या करेंगे, सर्च करेंगे, आप लिखेंगे आर ई सी यू, ऐसे लिखेंगे ना, रिक्रूट सी आर यू, तो इस तरह से देखेंगे तो रिक्रूटमेंट पोर्टल यहाँ मिलेगा। और एक है रिक्रूटमेंट स्टैक टू, तो स्टैक टू पे नहीं क्लिक करना है, आपको क्लिक करना है रिक्रूटमेंट पोर्टल पे। आप इस पे क्लिक करेंगे, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे जो है डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन होगा और आप लॉगिन ही रहेंगे। आप देखेंगे आपका नाम यहाँ कॉर्नर पे शो करेगा। अब यहाँ पे आप लॉगिन होने के बाद से देखेंगे तो ऑन गोइंग रिक्रूटमेंट में यहाँ पे देखेंगे तो एनिमल अटेंडेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 2023 आपका apply नाउ का बटन यहाँ पे दिख रहा है। इसके अलावा और भी विधि रचनाकर की Vacancy चल रही है, इसकी वजह से आप और भी यहाँ पे देख सकते हैं तीन Vacancy चल रही है, जिसमें से आपका एनिमल अटेंडेंट यानी पशु परिचर की Vacancy का यहाँ से आपको apply करने का ऑप्शन मिल रहा है। अब देखिए apply करने से पहले आपको ना ओटीआर करना मैंडेटरी होगा। तो यहाँ पे apply करने से पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करके जो है अपना ओटीआर को कंप्लीट करेंगे। ओटीआर अगर आप पहले से कंप्लीट किए हुए हैं तो apply नाउ पे क्लिक करते ही आपका form जो है खुल जाएगा। तो हमने यहाँ पे ओटीआर पे क्लिक किया हुआ है मैं आपको दिखाने के लिए, क्योंकि मेरा ऑलरेडी जो है ओटीआर कंप्लीट है। ये देखिए मेरा जो है ओटीआर यहाँ पे देख रहे हैं ना, मेरा कंप्लीट है, देख रहे हैं ना। और मैंने जो है उन्नीस जनवरी को ही लास्ट अपडेट यहाँ पे मतलब ओटीआर जो है किया हुआ है। तो ओटीआर मैंने यहाँ पे देखिए सारा जो है किया हुआ है। ओटीआर में क्या क्या मांगा जाता है, तो ओटीआर में आपसे जो है आपका आधार नंबर मांगा जाता है, आधार ओटीपी वेरीफाई होता है, फिर आप अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को यहाँ पे वेरीफाई करते हैं। ये सब आपको वेरीफाई करना होता है। ओटीआर करते ही यहाँ पे आपको ओटीआर रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, आप इसे नोट कर लेते हैं। और यहीं पे ही आपको यहाँ पे पेमेंट भी जमा करना होता है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे ये सारे इंफॉर्मेशन को आपको कंप्लीट करना होता है। कुछ कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन है जो आप नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए नॉन मैंडेटरी है, तो जो जो मैंडेटरी है वो सब देना है, जो जो नॉन मैंडेटरी है वो सब देना मैंडेटरी नहीं है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सारी जानकारी को भर के और यहाँ पे एक मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, हम मेक पेमेंट कर देंगे तो हमारा पैसा कटेगा और उसके बाद से हमारा यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, ठीक है ना। अब जब आप यहाँ पे ये कर देंगे ओटीआर, उसके बाद से यहाँ पे माई रिक्रूटमेंट वाले पेज पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अब आप जो है फिर से जो है डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। माई रिक्रूटमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका डैशबोर्ड आएगा। होम पे भी आप क्लिक करके आ सकते हैं, तो मैं कहूंगा कि आप होम पे क्लिक करेंगे तो आपका ये डैशबोर्ड आ जाएगा। तो ओटीआर कर लीजिएगा। ओटीआर करने के बाद आपको जो है होम पे आ जाना है। होम पे आने के बाद से अब आप जिस पद के लिए apply करना चाहते हैं उसके लिए apply नाउ का बटन मिलेगा, apply नाउ पे क्लिक करें। जैसे हम यहाँ पे एनिमल अटेंडेंट के लिए apply करना चाहते हैं तो apply नाउ वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे अब इसके लिए यहाँ पे जो है form यहाँ पे खुल के आ जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से जो है आपका आ गया एनिमल अटेंडेंट। आप इस पे क्लिक करेंगे, अब आपका देखेंगे तो यहाँ पे इस प्रकार से आपका ओटीआर का डाटा रिव्यू करने के लिए बोल रहा है, आप जो है रिव्यू कर लेंगे, ओके कर देंगे। ओके करते हैं फ्रेंड्स, आपका ओटीआर वाला जो भी जानकारी है, आपका नाम, date of birth, father's name, gender, ये सब ऑटोमेटिक जो है आ जाएगा। यहाँ माता जी का नाम लिखने के लिए बोल रहा है, आप लिख लीजिएगा। यहाँ कैटेगरी बोल रहा है, आप जनरल ईडब्ल्यूएस से आते हैं या एमबीसी नॉन क्रीमी लेयर है या बीसी नॉन क्रीमी लेयर है, एससी एसटी है, या यहाँ पे एक और है ट्राइब्स फॉर बरान डिस्ट्रिक्ट, तो ये अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए इनका एक अलग से जो है जाती है। तो आप जो भी कैटेगरी है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चुनाव कर लेंगे। अगर आप दिव्यांग है तो इसमें से दिव्यांग को चूज करेंगे, नहीं है तो इसे नॉट अप्लीकेबल कर देंगे इस तरह से। इसमें से कोई जो है आपके पास उप विशेष दिव्यांग श्रेणी है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इसमें अगर होता तो आप चूज करते उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑप्शन आता, नहीं तो इसे छोड़ दीजिएगा, ये डिसेबल है मेरे केस में। फिर यहाँ पे आपको जो है रिलीजन, अपना धर्म बताएंगे कि हिंदू मुस्लिम क्या है, वैवाहिक स्थिति मैरिड है कि अनमैरिड है। यहाँ जीवन साथी का नाम पूछ रहा है, तो अगर आप मैरिड होते तो यहाँ पे आपको बताना पड़ता जीवन साथी का नाम क्या है, वो आप बता दीजिएगा। यहाँ आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा है, व्हाट्सअप नंबर देना चाहते दे दीजिए, वरना इसे आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पे जो है अपना ईमेल आईडी शो हो रहा है, आपका आधार आईडी यहाँ बोल रहा है तो आधार नंबर लिख के वेरीफाई कर लीजिएगा। इसके बाद से apply फॉर, आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है, अगर आप जो है शेड्यूल्ड एरिया से आते हैं तो आप यहाँ पे यस करेंगे, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग आगे चल के आपको एड्रेस भरना होगा। अगर आप शेड्यूल्ड एरिया से नहीं आते हैं, जो राजस्थान के निवासी हैं उनके लिए ऑप्शन है, तो वो यहाँ पे नो कर देगा। अब यहाँ पे आपको अपना जो है पत्राचार का पता, जो भी आपका पत्राचार का पता है यानी प्रेजेंट एड्रेस मांग रहा है, तो प्रेजेंट एड्रेस आप यहाँ पे भर सकते हैं, जो भी आपका एड्रेस है, यहाँ शहर, यहाँ डिस्ट्रिक्ट, यहाँ राज्य, यहाँ पिन कोड, फोन नंबर ये मैंडेटरी नहीं है, इसे छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे विलेज लिखिएगा, यहाँ पोस्ट लिखिएगा, यहाँ थाना लिखिएगा, जो भी आपका विलेज है, पोस्ट है, थाना का नाम है, वो आप यहाँ लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिएगा। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में आपको डोमिसाइल डिटेल्स बताना है। अगर आप यहाँ पे राज्य के, राजस्थान के निवासी हैं तो यहाँ पर राजस्थान आपको यहाँ पे आएगा। यहाँ होम डिस्ट्रिक्ट आपको बताना है कौन से जो है डिस्ट्रिक्ट से आप आते हैं। फिर यहाँ ब्लॉक आएगा, ब्लॉक चूज करेंगे, तहसील आएगा, तहसील चूज करेंगे, गाँव आएगा, गाँव चूज करेंगे। यहाँ पे settled in India from other country, दूसरे कंट्री से आप इंडिया में सेटल्ड हुए हैं तो यहाँ यस करेंगे, नहीं हुए तो नो करेंगे। तो ये आपको बताना होता। अगर आप हो, हुए होते तो यस करके यहाँ पे अपना कंट्री का नाम बताते। फिर यहाँ पूछ रहा है कि are you ex service man, आप भूतपूर्व सैनिक है तो हाँ करेंगे, वरना नो करेंगे। ये पूछ रहा है are you outstanding sports person, अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है तो हाँ करेंगे, वरना नो करेंगे। आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, अगर है तो हाँ करेंगे। और यहाँ कब से कब तक आपका जो है बना हुआ है, ये आप यहाँ if yes duration as a NCC cadet, मतलब कब से कब तक एनसीसी कैडेट रहे हैं आप बताएंगे, नहीं तो नो कर देंगे। आर यू एक्स प्रिजनर, भूतपूर्व कैदी हैं तो हाँ करेंगे, वरना नो करेंगे। आप पूछ रहा है कि यहाँ पे are you existing state government employee, आप ऑलरेडी जो है राज्य सरकार के कर्मचारी हैं तो हैं तो हाँ करिए और उसकी जानकारी भर दीजिए, नहीं है तो आप इसे नो कर दीजिए। एनी एडिशनल एज रिलैक्सेशन, आपको एज में छूट चाहिए इस तरह के कैंडिडेट्स हैं तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, नहीं तो नॉट अप्लीकेबल कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका जो ओटीआर में आपने जानकारी दिया हुआ है, मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन, वो सारा जानकारी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है ना। तो आप अपना यहाँ पे क्वालिफिकेशन को वेरीफाई कर लेंगे, अगर सब चीज सही है तो यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। इसमें कुछ भी लग रहा है कि नहीं मैंने गलत भर दिया ओटीआर वाला में, तो आप यहाँ से सुधार कर लीजिएगा। चलिए करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपको जो है फोटोग्राफ अपलोड करनी है, यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करनी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो फोटोग्राफ जो है 50 से 100 के के बीच होना चाहिए। यहाँ पे जो सिग्नेचर आपका 20 से 50 के बी की जेपीजी या जेपीईजी में होना चाहिए। और यहाँ विजिबल मार्क्स, जैसे कि बॉडी में क्या पहचान है, जैसे तिल का निशान, कटक का निशान, जला का निशान, कुछ भी हो सकता है, तो वो आपको बॉडी में मार्क्स बताना है जो विजिबल हो। अब आप इसे क्या करेंगे, लिख देंगे बॉडी में पहचान, फिर यहाँ पे जो फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे जो है आपको अटैच करना है। अटैच करने के बाद से नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे अपने जो है एप्लीकेशन form को वेरीफाई करना है। प्रीव्यू पेज आया हुआ है, आप वेरीफाई कर लेंगे कि हाँ मैंने जो भी जानकारी यहाँ पे दिया है वो सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिट नहीं करेंगे, पहले अपडेट करेंगे। अगर नहीं गलती है तो इसको डिक्लेयर करेंगे और यहाँ फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। फाइनल सबमिट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन को डिक्लेयर करना है और यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करते हैं, आपका form जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से मेरा form जो फाइनल सबमिट हो चुका है। हम इससे प्रिंट आउट निकाल लेंगे, हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। अब आप लोग बोलेगा कि एप्लीकेशन फी नहीं लगा, तो देखिए जो कैंडिडेट्स ओटीआर करते समय पेमेंट जमा कर दिया है, अब उसको पैसा यहाँ पे देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ओटीआर समय ही पैसा यहाँ पर लग जा रहा है। और एक बार जब आप ओटीआर कर देते हैं ना, तो पूरे एक साल तक राजस्थान में जितनी Vacancy आएगी एसएसओ के थ्रू आप जो है form को apply करेंगे उसी पैसे में जितनी Vacancy आएगी। तो ये बहुत अच्छा नियम है राजस्थान के द्वारा। I hope आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दसवीं पास पे बहुत ही जबरदस्त भर्ती है फ्रेंड्स, आप form को जरूर apply करेगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।